हाई फ्रेंड तो मेरा नाम है अबदेश और आप देख रहे हैं ASDG के क्लासेज और आज का हमारा टॉपिक है कि फायर ब्रिगेट की गाड़ियों का रंग लाल क्यों होता है तो चलिए बीना देर किये हम अपने टॉपिक की ओद आगे बढ़ते हैं आपने अपने देनिक जिवन में आग लगते हुए साइद कई बार देखा होगा या फिर तेजी से सायरन बजाते हुए सड़क पर दोड़ती फायर ब्रिगेट की लाल रंग की गाड़ियों को जरूर देखा होगा लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि आखिर कर फायर ब्रिगेट यानि की अगरी समंदल के गाड़ियों का रंग लाल क्यों होता है दोस्तों आपको बता दें कि रंगों का हमारे जीवन में विसेस महत होता है और हर रंग के होने के पीछे उनका एक वाजिव कारन भी होता है तो आज हम इस विडियो में बताएंगे कि आखिर कर फायर ब्रिगेट की गाड़ियों का रंग लाल क्यों होता है तो ये सिल्चला शुरू होता है सन 2004 में फ्लोरेडा हाइवे पेट्रोल के जेम्स वी वेल्स ने एक सोध रिपोर्ट को पेस किया था इस रिपोर्ट में रंगों के विज्ञान पर चर्चा की गई थी जिसमें ये बताया गया था कि किसी भी ऐसे वहन जिसका प्रयोग आपात इस्तिती में किया जाता है उसका रंग ऐसा होना चाहिए जो हर इस्तिती में किसी को भी आसानी से दिख जाए और वह समझ जाए इस सोध में यह भी पाया गया कि लाल रंग सड़क पर आसानी से दिखता है और यही कारण है कि इस तरह के इमर्जनसी वहनों में लाल रंग का परियोग किया जाता है और आम तोर पर जब लोगों से पुछा जाता है कि फायर ब्रिगेट की गाड़ियों का रंग लाल क्यों होता है तो लोग कई तरह के अटपटे जवाब देने लगते हैं और वही कुछ लोगों का कहना होता है कि यह खत्रे का निशानी होता है यानि कि जो वहन सड़क पर तेजी से दोड रही है वो किसी खत्रे से निपटने के लिए जा रही है लेकिन ऐसा कहना दोस्तों बिल्कुल गलत है असल में दोस्तों फायर ब्रिगेट की गाड़ी के लाल रंग के होने के पीछे मुखी कारण यही होता है ताकि यह वहन सड़क पर आसानी से दिखाई दे सके इसके अलावा भी यदि बात करें तो यह लाल रंग बहुत ही पुराने शमें से अगनी समन दल दवारा परियोग में लाया जाता रहा है और तब से लेकर आज तक इसमें कोई बदलाव नहीं किया गया है और दोस्तों ये था हमारे तरफ से एक छोटी से जनकारी की फायर ब्रिगेट की गाडियों का रंग लाल क्यों होता है मैं आसा करता हूँ आप समझ गए होंगे तो इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेजिएगा और हमें दिजिये इजाज़त अब हमारी आपसे मुलकात होगी नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए जय हिल जय भारत